26 जनवरी का दिन, जिस दिन सुरक्षा आमतौर से चार पांच गुना ज्यादा होती है, उस दिन लाल किले पर चढ़ जाता कोई, और सरकार इसी बात से खुश होती है कि किसान आंदोलन एक्सपोज हो गया।
रोहित जी देखिए, सबसे पहले तो दिगंबर सिंह यहाँ पे हैं, ये कह रहे थे दिल्ली किसी की बाप की नहीं है, तो इन्हीं की भाषा में इनका उत्तर दे दूं। केवल दिल्ली नहीं पूरा भारत हमारे बाप का भी है, परदादा का भी है, खून बहाया है हमने, और दिल्ली कोई इकलौती आपकी नहीं है। दूसरी बात, ये आंदोलन और कानून वापसी तो केवल एक बहाना है, हमारा प्यारा लोकतंत्र इनका निशाना है रोहित जी। और आपने कहा कि आप लोग तो खुश होंगे कि ये लोग, इनका सत्य उजागर हुआ। मैं बड़ी पीड़ा के साथ कहता हूं, खुश होंगे? हमारे लाल किले पे तिरंगे के साथ एक और ध्वज अगर ये लहराने का प्रयास करते हैं और लहराते हैं, इससे ज्यादा दर्द की बात क्या हो सकती है, आप हमें बताइए। लेकिन आज क्या बड़े सवाल है मैं बताता हूं। सबसे पहले मैं अपनी ही बात करूंगा। आज आपने देखा किस तरह से सख्त और त्वरित कार्रवाई हुई है, और जो भी ऐसे नेता हैं जो किसान नहीं हैं, जो दंगाई हैं, उनके खिलाफ एफआईआर हुई है और सख्त से सख्त कार्रवाई आगे भी होगी। और ये बहरूपिये जो किसानों के कंधे से अपनी बंदूक चलाना चाहते हैं, इनको इनकी हैसियत हमारी सरकार और पुलिस बताएगी। दूसरी बात, पुलिस की मैं सराहना करता हूं, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से अपना एक संयम दिखाया और साथ में अपनी हिम्मत दिखाई। कुछ वीडियोज आज वायरल हुए हैं, जिस तरह से भीड़ ने, अराजक तत्वों ने उन पे हमला किया, लेकिन उन्होंने संयम नहीं खोया, उनको सलाम है, सल्यूट है। गणतंत्र दिवस और संविधान की रक्षा क्या होती है उन्होंने करके दिखाया है। लेकिन किसान नेता से, जो अपने आप को तथाकथित किसान नेता बताते हैं, मेरे ये सवाल है, आपने कहा था कि आप सारी शर्तें मानेंगे, तो कैसे आपने रूट बदला, कैसे ट्रॉली लगी थी, कैसे तलवारें निकाली गई, कैसे पुलिसकर्मियों पे हमला कर दिया आपने, और आपके ये नेता चूहे की तरह बिल में क्यों घुस गए थे, ये आप पूरे देश को जरूर बताइएगा। दूसरी बात, मैं जो राजनीतिक दल है विपक्ष के, उनसे भी एक बात कहूंगा। रोहित जी, आपने कल से देखा, चाहे वो कांग्रेस के राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा हो, और चाहे वो ममता बनर्जी, अखिलेश यादव हो, किसी ने भी निंदा नहीं करी जो हुआ लाल किले में। तो ये विचारधारा की लड़ाई है कि क्या आप विरोध करते करते अराजकता के साथ खड़े हो जाएंगे, क्या आप तिरंगे का अपमान भी बर्दाश्त करेंगे और निंदा नहीं करेंगे क्योंकि आपकी बुझे हुए दिए की राजनीति जल ना उठे? तो ये सवाल आज पूरा देश पूछ रहा है इन लोगों से जो अपने आप को किसान का नेता और विपक्ष का नेता बताते हैं।
भाटिया जी, शाहीन बाग में चार महीने तक लोग सड़क कब्जा के बैठे रहते हैं।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।